नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का civil 101 में। मेरा नाम है Sandeep Jyani. कैसे हैं आप सभी लोग? Very good morning to all of you. दोस्तों आज के सेशन के अंदर हम कैनाल का जो डिजाइन है उसी पोर्शन को पढ़ेंगे। कल हमने बात की थी दोस्तों कैनेडी के मेथड से कैनाल डिजाइन करना और उसके बारे में हमने जाना था। आज बात करेंगे लेसी की। दोस्तों आप पढ़ रहे हैं civil 101 के ऊपर, which is a part of Unacademy, and as you all know Unacademy is India's largest online learning platform where you can prepare for your dream exam. तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है, Unacademy की ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। ऐप को इंस्टॉल करने के बाद आपको वहां पर अपना गोल पूछा जाता है, आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं वो आप अपना गोल सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद आपको क्लिक करना है गेट सब्सक्रिप्शन पे, अगर आप सब्सक्रिप्शन मॉडल पर पढ़ना चाहते हैं। अगर आप जो स्पेशल क्लासेस हैं जो फ्री ऑफ कॉस्ट होती हैं उन पे पढ़ना चाहते हैं तो सिंपल आपको एजुकेटर प्रोफाइल पे जाना है और वो सेशंस देखने शुरू कर देने। इनवाइट कोड पूछा जाएगा बस आपसे, वो आप यूज कर सकते हैं संदीप डबल वन। और सब्सक्रिप्शन पर पढ़ेंगे तो गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करना है। ड्यूरेशन पूछी जाएगी आपसे कितने ड्यूरेशन के लिए सब्सक्रिप्शन चाहिए। ड्यूरेशन सेलेक्ट करने के बाद आप रेफरल कोड यूज करेंगे संदीप डबल वन, जिससे टेन परसेंट ऑफ भी मिलेगा आपको, साथ ही साथ में आपको एक्सेस मिलेगा Unacademy प्लेटफॉर्म पर। थ्रू आउट द कैटेगरी आप किसी भी एजुकेटर की कोई भी क्लास आप देख सकते हैं। साथ ही साथ में दोस्तों आप Unacademy के ऊपर जो स्पेशल क्लासेस देखते हैं उनसे मिलते हैं आपको क्रेडिट्स, और वो क्रेडिट्स जो हैं आप यूज कर सकते हैं आपके सब्सक्रिप्शन को प्राइस को रिड्यूस करने के लिए। तो SSC के अंदर अगर आप तैयारी कर रहे हैं और टेक्निकल एग्जाम यानी कि ssc je की अगर आप तैयारी कर रहे हैं या फिर स्टेट इंजीनियरिंग सर्विसेज की आप तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए आप अपना गोल सेलेक्ट करेंगे SSC JE and state AE exams. अगर आप तैयारी कर रहे हैं दोस्तों gate और ese की तो आप अपना गोल जो है वो GATE ESE सेलेक्ट कर सकते हैं। हाँ जी सभी को गुड मॉर्निंग। हाँ जी सभी को गुड मॉर्निंग। चलिए तो दोस्तों Unacademy के ऊपर आज का डाउट फीचर भी है। जैसे ही आप Unacademy ऐप ओपन करते हैं वहां पे आपको ये फीचर दिखाई देता है। इसमें आप अपने क्वेश्चंस पोस्ट कर सकते हैं जहां से आपको मिलेंगे सॉल्यूशन। SSC कॉम्बैट में पार्टिसिपेट करने के लिए हर संडे ये होता है और इसके अंदर आपको सिर्फ एनरोल करने के लिए इनवाइट कोड पूछेगा या कोड पूछेगा तो वो S A N D double E P double one आप यूज कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं दोस्तों हम हमारे सेशन को। Canal DESIGN की बात कर रहे थे। Canal DESIGN में हमने बोला कि एक होती है rigid boundary canal. Rigid boundary मतलब जिसको लाइनिंग कर रखी है, जिसके सरफेस को प्रोटेक्ट कर रखा है। कैनाल क्या है? एक चैनल है, एक रास्ता है जिसके थ्रू पानी फ्लो करके जाएगा। अब उस रास्ते की जो बाउंड्रीज हैं उनको आपने क्या कर रखा है, प्रोटेक्ट कर रखा है। चाहे कंक्रीट की लाइनिंग है आपके पास, चाहे ब्रिक की कर रखी है आपने, चाहे आप बात कर लीजिए कि आपने वहां पर सीमेंट से किसी भी पर्पज के अंदर आपने यहाँ पे सीमेंट से तो सिर्फ नहीं कर पाएंगे आप, ब्रिक की मदद से आपने कर दी या कंक्रीट की लाइनिंग आपने प्रोवाइड कर दी, तो इनकी मदद से आप इस सरफेस को प्रोटेक्ट कर रहे हैं कि यहां से इरोड ना हो, मटेरियल यहां से हटे ना हो, स्काउरिंग ना हो यहां पर। और दूसरी हमने कही थी कि अनलाइंड कैनाल, यानी कि जो अर्दन होती है, जो मिट्टी से बनी हुई होती है, बस अर्थ के अंदर हम एक रास्ता बना के हम पानी को लेके जा रहे हैं, तो वो अनलाइंड चैनल्स होते हैं। अनलाइंड चैनल के अंदर क्या-क्या प्रॉब्लम आएंगी, एक तो वहां पे सिल्टिंग होगी, मटेरियल डिपॉजिट भी हो सकता है, एक ये सरफेस का मटेरियल जो है ये यहां से इरोड भी हो सकता है, तो डिपॉजिट भी हो सकता है, इरोड भी हो सकता है, जिससे उसका सेक्शन चेंज हो जा रहा था। तो हमने कहा था कि यहां पे ये दिक्कत आती है सिल्टिंग और स्काउरिंग की। Next, basically two methods are used, Kennedy theory, Lacey theory. Kennedy theory के बारे में कल हम बात ऑलरेडी कर चुके थे कि कैनेडी ने कहा था कि जो भी सिल्ट है वो सेटल होना चाह रही थी अपने वेट की वजह से, लेकिन एडीज जो हैं वो उसको सस्पेंशन में बनाए हुए हैं और एडीज जो हैं वो सिर्फ बेड वाली काम कर रही है, साइड्स वाली एडीज जो हैं वो सपोर्ट नहीं करती हैं, ये वाली सपोर्ट नहीं करेंगी, सिर्फ बेड वाली सपोर्ट करेगी, ये कैनेडी ने कहा था। कैनेडी ने क्रिटिकल वेलोसिटी टर्म को बताया, यानी कि वो वेलोसिटी जिस पर अगर पानी फ्लो करेगा इस कैनाल के अंदर तो ना तो पार्टिकल्स जो पानी के साथ आ रहे हैं वो सेटल होंगे और ना ही ये जो कैनाल का सरफेस है इसके पार्टिकल्स हट के यहां से उसके साथ जाएंगे। इसका मतलब कि ना तो सिल्टिंग होगी ना स्काउरिंग होगी अगर क्रिटिकल वेलोसिटी पे पानी फ्लो हो रहा है। और उस क्रिटिकल वेलोसिटी को बताया था point five five M Y raise to the power point six four से। डिजाइन की अगर हम बात करें तो पहले आप ट्रायल डेप्थ अज्यूम करते हैं, क्योंकि हमें यहां पर दिख रहा है कि ट्रायल डेप्थ की बात कर रहे थे हम, तो ट्रायल मेथड है, कैनेडी के मेथड के अंदर डिस्चार्ज के अकॉर्डिंग ट्रायल डेप्थ मानते हैं। फिर ट्रायल डेप्थ के अकॉर्डिंग हम क्रिटिकल वेलोसिटी कैलकुलेट करते हैं। क्रिटिकल वेलोसिटी कैलकुलेट करने के बाद हम क्या करते हैं, कितना एरिया चाहिए उतने वेलोसिटी से पानी को फ्लो कराने के लिए और उतने डिस्चार्ज के लिए, उस वेलोसिटी और डिस्चार्ज के अकॉर्डिंग कितना एरिया हमें चाहिए होगा ये हम पता करते हैं, और उस एरिया को हम पता कर लेते हैं हाफ हॉरिजॉन्टल वन वर्टिकल के रिस्पेक्ट में, साइड रेशियो जो आपके पास है। और कैनाल के अंदर दो टाइप के स्लोप्स की हम बात करते हैं दोस्तों। आपकी कैनाल कुछ इस प्रकार से है, ये इसका क्रॉस सेक्शन हो गया, और अगर आप लेंथ के अलोंग इसको देखेंगे तो यहां पर ये जो स्लोप रहता है कि कितना वर्टिकल कितना हॉरिजॉन्टल, इस कैनाल का जो बेड है उसके स्लोप की हम बात करते हैं, वो आपको दे रखा होता है एस की फॉर्म में। जैसे कल क्वेश्चंस में हम कर रहे थे कि अगर आप 4000 मीटर हॉरिजॉन्टल चलेंगे तब जाके एक वर्टिकल आपको दिखेगा। तो ये कैनाल का जो बेड है वो कैसे इन अलाइंड है, ये है यहां पर इसका स्लोप, स्लोप या फिर आप बेड स्लोप कह लीजिए इसे। ये कौन सा स्लोप है, ये बेड का स्लोप होता है। अगर आप बात कर रहे हैं ये साइड्स की, कि कैनाल की जो साइड्स हैं वो वर्टिकल के रिस्पेक्ट में ऐसे कितनी इंक्लाइंड है, तो इसकी हम जब बात कर रहे थे तब हमने कहा था कि अगर आप हाफ यूनिट हॉरिजॉन्टल चलेंगे तो वन यूनिट आपको वर्टिकल चलना होगा। तो ये कौन सा स्लोप होता है जो आप यहां पे रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि वन वर्टिकल और हाफ हॉरिजॉन्टल, ये आपका है साइड स्लोप।
तो जब एरिया पता करते हैं तो क्रॉस सेक्शन वाला एरिया पता कर रहे हैं ना, तो क्रॉस सेक्शन एरिया पता करने के लिए ये एरिया ही तो चाहिए हमें। तो इस एरिया की बात कर रहे हैं, तो इस एरिया को हमने कैलकुलेट किया था कि बीच में रेक्टेंगल, उसका एरिया बी इंटू वाई हो गया। फिर दो ट्रायंगल हैं जिनका area half into Y into Y by two, ये हमने कैलकुलेट किया तो आगे B Y plus Y square by two. दोनों को यूज करके हमने बी की वैल्यू कैलकुलेट की, विड्थ, सॉरी बेड की जो यहां पर विड्थ है वो कैलकुलेट करी। उसके बाद वेटेड पेरीमीटर यानी कि वो लेंथ जो वेट है, भीग चुकी है पानी से, तो ये वाली लेंथ ही होगी कैनाल की वो लेंथ, क्रॉस सेक्शन एरिया की वो लेंथ, क्रॉस सेक्शन के अंदर वो लेंथ जो पानी से वेट है। तो हमारे पास बी प्लस ये इंक्लाइंड साइड प्लस ये वाले इंक्लाइंड साइड, तो ट्वाइस ऑफ दो इंक्लाइंड साइड है और एक इंक्लाइंड साइड कितनी होगी, वाई स्क्वायर, इनका रूट ले लीजिए आप यहां पर, Y square plus Y square by four, Y by two का स्क्वायर करेंगे तो यहां से आप कॉमन ले लीजिए <clears throat> वाई स्क्वायर बाई फोर, तो बाहर जाके वो बन जाएगा आपके पास वाई, और टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो वाई रूट फाइव आ गया आपके पास। फिर हाइड्रोलिक रेडियस कैलकुलेट करेंगे और फिर मैनिंग्स या चेजीज फार्मूला से हम क्या करेंगे, यहां से वेलोसिटी कैलकुलेट करेंगे और उस वेलोसिटी को क्रिटिकल वेलोसिटी से कंपेयर करेंगे। कंपेयर करने के बाद हमें पता लगेगा कि अगर बराबर आती हैं वैल्यूज, लगभग क्लोज आती हैं तो ठीक है, नहीं आती हैं तो नई ट्रायल डेप्थ्स जो हैं एज्यूम करेंगे, ताकि वी नॉट जो हमारा है क्रिटिकल वेलोसिटी जो हम मैनिंग या चेजी फार्मूला से कैलकुलेट करते हैं उसके बराबर आ जाए। और एक इंपॉर्टेंट फार्मूला जो कि आपसे सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव पूछा जा सकता है, ऐसा नहीं है कि नहीं पूछा जाएगा, 23 plus point zero zero one double five upon S plus one by N divided by twenty one plus twenty three, फिर सेम टर्म ये एज इट इज जो ये वाली टर्म है आपके पास 23 plus point zero zero one double five by S, multiplication में होगा एन बाई रूट आर। जैसे कल एक क्वेश्चन भी हमने किया था कि कैसे वो क्वेश्चन पूछ सकता है, अगर वो चाहता है कि आपका टाइम वेस्ट भी ना हो लेकिन ये भी चाहता है कि आपको पता है या नहीं, तो वो फॉर्मूला भी पूछ लेगा आपसे। फिर हमने एक क्वेश्चन किया था इससे रिलेटेड, दो क्वेश्चन किए थे कल हमने। चलिए अब यहां से आप आंसर्स जो हैं बताते चलिए, फिर हम आगे बढ़ेंगे। पांच कैसे आया? पांच ऐसे आया था दोस्त, आपके पास ये वाली साइड जो थी ये y बाई टू, ये वाली साइड थी y, ये वाली साइड कितनी आ जाएगी आपके पास वाई स्क्वायर प्लस इसका भी स्क्वायर कर दो वाई स्क्वायर बाय फोर। अब इसको आप यहां पर ऐसे लिख सकते हैं इस पूरी टर्म को Four y square plus y square upon four, फिर इसमें से y square by four common ले लो तो बाहर आके वो वाई बाई टू हो जाएगा, अंदर बच जाएगा रूट फाइव। तो ये इंक्लाइंड साइड इतनी हो गई। वेटेड पेरीमीटर होता है बी प्लस ऐसी दो साइड्स हैं, ये वाली साइड भी इंक्लाइंड है तो ये वाली साइड बी और ये वाली साइड, तो आपके पास बी प्लस दो इंक्लाइंड साइड है और एक की वैल्यू आपके पास कितनी है, y by two root five. For a unique design of channel by KENNEDY'S THEORY, its breadth and depth ratio must only be known. Y के बीच में B के बीच में रिलेशन हमें पता है। नेक्स्ट, वेलोसिटी v फॉर्मूला बताना है आपको, जल्दी से आंसर बताइए। 1 by n r raised to the power 2 by 3 s raised to the power 1 by 2. The dimension of Chezy's constant is V equals to C root R S. ये आपके पास क्या आता है, मीटर पर सेकंड, या फिर पहले ऐसे ही लिख लेते हैं C equals to V upon root of R S. यहां पर लिखते हैं अगर हम V metre per second divided by S, slope है कोई यूनिट नहीं है, R हाइड्रोलिक रेडियस, तो रूट ऑफ M, तो आपके पास आ जाएगा, ऊपर आ जाएगा मीटर की रूट पर सेकंड, और इसे हम लिख सकते हैं लेंथ की पावर हाफ, मास वाली कोई टर्म है नहीं, टी माइनस वन। क्लियर? तो इसके अकॉर्डिंग ये वाला जो फॉर्मूला है ये भी ऐसे लिख सकते हैं हम इसको कि एल की पावर हाफ अपॉन टाइम।
नेक्स्ट, उसके बाद एक ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन आया था, सिंपल सा क्वेश्चन कि गैरेट्स डायग्राम क्या होते हैं। बहुत सारी मैथमेटिकल कैलकुलेशंस होती हैं जब हम कैनाल के डिजाइन करते हैं, और जो कैनेडी मेथड है उसके अकॉर्डिंग बहुत सारी मैथमेटिकल कैलकुलेशंस करनी होती हैं। उन मैथमेटिकल कैलकुलेशंस को अवॉइड करने के लिए गैरेट डायग्राम का यूज किया जाता है कैनाल के डिजाइन के अंदर। बस इतना आपको याद रखना है। A lot of mathematical calculations are required in the design of irrigation channels by Kennedy's method. To avoid this, a graphical solution of Kennedy and Cutter's equation was given by Garrett, known as Garrett's diagram. So Garrett's diagram are used to design channels. यही ऑब्जेक्टिव में आपसे पूछा गया था, गैरेट के जो डायग्राम है उनका क्या यूज है। नेक्स्ट, कैनेडी की थ्योरी की ड्रॉबैक की अगर हम बात करते हैं तो पहला drawback, according to Kennedy eddies are generated from the base of channel, however in real practice eddies are created from sides as well. तो कैनेडी ने क्या कहा कि एडीज जो जनरेट हो रही हैं वो सिर्फ यहां वाली हो रही हैं, यहां की जो एडीज थी साइड वाली उसको नेग्लेक्ट कर दिया, जबकि एक्चुअल में वो भी एग्जिस्ट करती हैं। कटर्स इक्वेशन का इस्तेमाल किया, जो सी की वैल्यू हम कैलकुलेट करते हैं, कटर्स इक्वेशन का इस्तेमाल किया, तो जो भी कटर के अजम्पशन होंगे, लिमिटेशंस होंगे, वो ऑलरेडी इसके अंदर इंक्लूड हो गए। यहां पर ये ट्रायल एंड एरर मेथड है। आपको भी अगर पता लग गई कि कल हमने क्वेश्चन किया तो आपका आंसर मैच नहीं कर रहा, फिर से नई ट्रायल डेप्थ अज्यूम करो, फिर से नई ट्रायल डेप्थ अज्यूम करो, तो ये ट्रायल एंड एरर मेथड है। Silt concentration and silt grade को कंसीडर नहीं किया गया, कितना सिल्ट प्रेजेंट है और किस साइज का है या उसका ग्रेड क्या है, इसके बारे में यहां पर कोई बात नहीं की गई, इसके बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई। तो सिल्ट कंसंट्रेशन और सिल्ट ग्रेड के बारे में यहाँ पे कोई बातें नहीं की गई। ये थ्योरी यूनिवर्सली एक्सेप्टेड भी नहीं है। एम की वैल्यू जो है वो उसका कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है, आर्बिट्रेरीली, यानी कि ये कह लीजिए कि हमारे सॉल्यूशंस को वो सेटिस्फाई कर रही है तो उसके अकॉर्डिंग वो सेलेक्ट कर ली गई। सो वैल्यू ऑफ एम जो है उसका कोई प्रॉपर रिलेशन जो है वो नहीं मिलता है हमें यहाँ पर इस थ्योरी के through. There is no equation for bed slope और bed upon depth ratio without which it is not possible to obtain a unique section. एक यूनिक सेक्शन हमें मिल पाए, हम ट्रायल एंड एरर करते रहते हैं, उसके बाद हमें सेक्शन जो है वो मिलते हैं। तो बेड स्लोप का हमारे पास कोई फिक्स्ड रिलेशन नहीं है।
वीडियो वाइब्रेट कुछ नहीं कर रही दोस्त। Bed only, KENNEDY'S silt theory के अंदर assume that the silt is kept in suspension due to eddies generated from bed only. देखो जो डाउट एफिशिएंसी को मल्टीप्लाई कब करते हैं, डिवाइड कब, कैलकुलेट क्या कर रहे हैं, इस पर डिपेंड करता है ना कि आप कहाँ की बात कर रहे हैं। फील्ड से लेके रूट जोन तक अगर आप बात करते हैं कि फील्ड के ऊपर अगर आप बात करेंगे कितनी आपकी रिक्वायरमेंट है और फिर वहां से रूट जोन तक कितना पहुंचा, तो आप क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई करेंगे ना कि लेट से 40% एफिशिएंसी है तो this multiplied by 40 should be equal to this. तो इस तरीके से समझ लिया करें। ऐसे नहीं समझ में आता है तो ऐसे कर सकते हैं कि रूट जोन के अंदर कितना पानी पहुंचा अपॉन फील्ड पे कितना, ये आपकी एफिशिएंसी आ जाएगी एप्लीकेशन की। हाँ, टुडे नया ही चैप्टर है दोस्त, लेसी के बारे में पढ़ेंगे तो वो नया है, कैनेडी आपने नहीं पढ़ा है तो आप पढ़ लीजिएगा। Bed only, next question, Lacey की थ्योरी की बात करते हैं। अब लेसी ने देखो कैनेडी ने क्या बात बोली, कैनेडी ने सिर्फ इतनी सी बात बोली थी कि एक चैन-, चैनल को हम बोल देंगे स्टेबल है या रिजाइम कंडीशन में है। कब? अगर उसके अंदर जो पानी आ रहा था वो पानी के अंदर जो सिल्ट थे, जो पार्टिकल्स थे, जो सेडिमेंट्स थे, ना तो वो सेटल हो और ना वो जो चैनल है उसके बेड से या साइड से वहां से पार्टिकल्स को हटा के लेके जाए। तो कैनेडी ने सिर्फ इतनी बात बोल दी थी कि जो भी पार्टिकल्स यहां चैनल के साइड्स में हैं, या फिर ये कह लीजिए कि जो कैनाल आपकी है उस कैनाल से ना तो इरोजन हो रहा है, यानी कि ना तो स्काउरिंग हो रही है और ना ही यहां आके पार्टिकल सेटल हो रहे हैं, इसका मतलब सिल्टिंग भी नहीं हो रही है। तो अगर ऐसा है तो वो चैनल जो है रिजाइम कंडीशन में है, स्टेबल कंडीशन में है और ठीक है। लेकिन लेसी ने कुछ और एडिशंस किए। उन्होंने क्या कहा कि इतना सफिशिएंट नहीं है किसी चैनल को ये बताने के लिए कि वो रिजाइम कंडीशन में है, तो उन्होंने फिर रिजाइम कंडीशंस को आगे फर्दर डिफाइन कर दिया कि ट्रू रिजाइम कंडीशन क्या होती है, इनिशियल रिजाइम कंडीशन क्या है, फाइनल रिजाइम कंडीशन क्या है। तो उन्होंने क्या किया, लेसी ने जो ऑलरेडी कैनेडी ने बातें बताई उनके अंदर और कुछ सुधार किए और अपनी कुछ और बातें जो है अपने रिसर्च जो है उन्होंने पेश की। Lacey carried out extensive investigation on the design of stable channel, channel in alluvium. He found many drawbacks in KENNEDY'S THEORY. Kennedy की थ्योरी के अंदर बहुत सारे ड्रॉबैक्स जो हैं उनको मिले। उन्होंने बताया कि रिजाइम का जो कॉन्सेप्ट है या फिर आप ये कह लीजिए स्टेबल कैनाल जो है या चैनल स्टेबल रहे, उसका क्रॉस सेक्शन देखो आज हम डिजाइन कर रहे हैं, आप भी ये चीज समझते हैं कि अगर हमने चैनल का जो बेड है, मान लीजिए चैनल ऐसे बिल्कुल फ्लैट तो नहीं हो सकता, कुछ ना कुछ हमें उससे स्लोप देना ही पड़ेगा, बेड को स्लोप देना पड़ेगा, तभी तो पानी एक जगह से दूसरी जगह जाएगा। तो उसका स्लोप अगर चेंज हो गया, अगर चैनल का क्रॉस सेक्शन एरिया चेंज हो गया, अगर उसकी डेप्थ ऑफ फ्लो चेंज हो गई, तो ओवरऑल हमारा पूरा डिजाइन ही फेल कर रहा है। ओवरऑल जो जिस चीज के लिए, जिस वेलोसिटी के लिए हमने उसको डिजाइन किया था वो भी चेंज हो जाएगा। तो ये जरूरी है कि वो स्टेबल कंडीशन में रहे या रिजाइम कंडीशन के अंदर वो रहे। रिजाइम कंडीशन के अंदर रहने के लिए यहां पर हमने बात की कि लेसी ने कहा कि जो रिजाइम का कॉन्सेप्ट है वो थोड़ा और वास्ट है। He elaborated regime concept and found that even if a channel is showing no silting and scouring, it may not be in regime condition. जरूरी नहीं है कि वो रिजाइम कंडीशन में हो। तो उन्होंने फर्दर रिजाइम कंडीशंस को आगे डिफाइन किया। क्लियर? देखिए ट्रू रिजाइम कंडीशन की बात करें तो लेसी ने पहले सबसे पहले एकदम आइडियल रिजाइम डिफाइन किया कि बिल्कुल एकदम आइडियल कह लीजिए, या फिर एक ऐसा चैनल जिसके अंदर डिस्चार्ज जो है वो कांस्टेंट रहे, same amount of water per unit time pass करता रहे, डिस्चार्ज कांस्टेंट रहे। फ्लो जो है वो क्या हो, यूनिफॉर्म हो। फ्लो यूनिफॉर्म होने का मतलब कि आपको पता है एक होता है आपके पास स्टेडी, एक होता है यूनिफॉर्म फ्लो। तो with respect to space properties change ना हो, यहां पर जो वेलोसिटी है कुछ दूर बाद भी वेलोसिटी वही मिले, आगे भी वेलोसिटी वही मिले आपको। यहां पर डिस्चार्ज कांस्टेंट रहे, फ्लो जो है वो यूनिफॉर्म रहे। यहां पर सिल्ट का चार्ज यानी कि कितना अमाउंट आ रहा है सिल्ट का, वहां पर कैनेडी थ्योरी के अंदर हमने देखा था ड्रॉबैक में कि उसके बारे में कोई बात नहीं हुई थी, सिल्ट के चार्ज के बारे में और सिल्ट का कंसंट्रेशन कितना है, ग्रेड कितना है उसका, इसके बारे में कोई बात नहीं हुई थी। लेकिन यहां पर लेसी ने बताया कि सिल्ट का अमाउंट कितना है, सिल्ट चार्ज या फिर ये कह लीजिए कि सिल्ट का अमाउंट कितना आ रहा है, और सिल्ट का ग्रेड, सिल्ट का ग्रेड मतलब कि उसका टाइप क्या है, किस साइज के पार्टिकल है। एल्यूवियम इन जनरल हम एक टर्म यूज कर लेते हैं कि जो भी सेडिमेंट्स एलुवियल जो आपके, अ, सेडिमेंट्स हैं, जो रिवर्स के थ्रू, रिवर जो आएगी तो वो रॉक्स जो हैं, चट्टाने, उनको काटती हुई आएगी, उनसे पार्टिकल्स निकालती हुई आएगी, तो वो एलुवियम कह देते हैं हम उनको। तो वो जो पार्टिकल्स आ रहे हैं उनका टाइप क्या है, उनका साइज क्या है, ये भी उन्होंने क्या माना, कांस्टेंट माना यहाँ पर कि कितना सिल्ट का अमाउंट आ रहा है पानी के साथ और उनका साइज जो है या टाइप जो है वो सेम ही आ रहा है, ये उन्होंने माना। Canal is flowing through a material which can be easily scoured, incoherent alluvium, ये शब्द का यूज होता है और लास्ट ईयर ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा भी था, ठीक है। सेम लैंग्वेज नहीं थी, थोड़ी सी लैंग्वेज डिफरेंट थी, लेकिन मीनिंग यही था। तो इनकोहेरेंट एलुवियम में वो फ्लो कर रही है। इनकोहेरेंट एलुवियम का मतलब होता है कि पार्टिकल्स जिस टाइप के आ रहे हैं, जितने आ रहे हैं, जितने सेटल हो रहे हैं, उतने ही वहां से हट रहे हैं। कि कैनाल जो है वो इस तरीके से फ्लो कर रही है। Canal is flowing through a material which can be scoured as easily as it can be deposited. जितना आ रहा है मटेरियल और डिपॉजिट हो रहा है उतना ही वहां से हट रहा है। तो वो कैसे है? इनकोहेरेंट एलुवियम के फॉर्म में। एलुवियम हमने बोल दिया कि क्या होता है, जो भी सेडिमेंट्स आ रहे हैं उनके बारे में बात कर रहे हैं। इनकोहेरेंट एलुवियम का मतलब हो गया कि जितने जल्दी से, जितना आसानी से वो सेटल होते हैं उतने आसानी से वो वहां से हट जाते हैं। ये हम कहते हैं कि वो इनकोहेरेंट एलुवियम के अंदर है। इन प्रैक्टिस हमें पता है आइडियल दुनिया में कुछ होता ही नहीं है, तो सारी कंडीशंस या सारी की सारी चीजें ट्रू हो, ट्रू रिजाइम कंडीशन पॉसिबल है नहीं, इमेजिनरी है ये, या फिर आप ऐसे कह लीजिए कि मतलब रेयरेस्ट है ऐसा होना। सेडिमेंट का मतलब है जो सेटल हो गया, सस्पेंशन के अंदर जो मेंटेन्ड है, जो अभी भी पानी के अंदर है और सेटल होगा, वो सस्पेंशन वाला है। So an artificially constructed channel having certain fixed section and a certain fixed slope can behave in regime only if following conditions are satisfied. कौन कौन सी कंडीशन सेटिस्फाई हो कि हम उसे बोलेंगे कि वो चैनल जो है वो ट्रू रिजाइम कंडीशन में है, जब उसका डिस्चार्ज कांस्टेंट हो, फ्लो जो है वो यूनिफॉर्म हो, जैसे पार्टिकल जितनी आसानी से सेटल हो रहे हैं उतने ही वहां से हटें, सिल्ट का अमाउंट जो है और सिल्ट का जो ग्रेड है उसका टाइप जो है वो भी कांस्टेंट रहे, तब हम कहते हैं कि वो लेसी थ्योरी के अकॉर्डिंग वो ट्रू कंडीशन है या ट्रू रिजाइम कंडीशन है। फिर उसके बाद बात आती है दोस्तों इनिशियल रिजाइम कंडीशन। अब इनमें छोटे-छोटे शब्द जो हैं उन पे फोकस करना है, कहानी पढ़ने के लिए है, कहानी समझने के लिए है, लेकिन अगर आप बाद में याद रखेंगे फ्यूचर में कि लेसी के बारे में मेन मेन बातें क्या थी, तो लेसी के बारे में मेन बातें ये थी, लेसी थ्योरी के अकॉर्डिंग तीन रिजाइम कंडीशंस बताई, true, initial, final. True condition के अंदर हमने पढ़ लिया कि ये सारी कंडीशंस अगर सेटिस्फाइड हैं तो हम बोल देंगे वो ट्रू रिजाइम कंडीशन में। इनिशियल रिजाइम कंडीशन के अंदर अगर हम बात करें तो जैसे ही कैनाल का जो चैनल है उसके अंदर पानी छोड़ा गया, नहीं है नया आपने कैनाल बनाया, जैसे ही उसमें पानी आपने छोड़ा या उसको सर्विस में लाए आप यहां पर, तब when only the bed slope of a channel varies due to the dropping of silt and its cross section or wetted perimeter remains unaffected, even then the channel can exhibit no silting and scouring, known as initial regime condition. Regime में तो है, इनिशियल कंडीशन है, सिल्टिंग और स्काउरिंग जो है वो नहीं होगी। कैसे, किस केस में? When the bed slope of channel varies due to dropping of silt, its cross section or wetted perimeter remains unaffected. Even then the channel can exhibit no silting and scouring. कहने का अर्थ ये है कि शुरू शुरू में जैसे ही कैनाल के अंदर पानी आया, सेडिमेंट्स आए, कुछ सेटल हो गए वहां पर, जिसके कारण क्या हुआ कि एक ऐसा कंडीशन, एक ऐसा चैनल बन गया, अब यानी कि मॉडिफाइड चैनल कह लीजिए, वो बन गया है जिसके अंदर अब कोई सिल्टिंग और स्काउरिंग नहीं होगी। तो हम कहते हैं कि वो चैनल जो है उस वक्त अपने इनिशियल रिजाइम कंडीशन के अंदर है। क्लियर? रिजाइम मींस आप ये कह लीजिए स्टेबल कंडीशन, स्टेबिलिटी, चैनल की स्टेबिलिटी की बात कर रहे हैं। और ऐसी स्टेबिलिटी मतलब कि वो उसके अंदर, कैनेडी ने तो ये बोला रिजाइम का मतलब ये है कि ना सिल्टिंग हो ना स्काउरिंग हो। लेसी ने कहा रिजाइम का मतलब ये नहीं है, रिजाइम का मतलब ये है कि डिस्चार्ज कांस्टेंट रहे, फ्लो जो है यूनिफॉर्म रहे, सिल्ट चार्ज जो है टाइप ऑफ सिल्ट और अमाउंट ऑफ सिल्ट ये कांस्टेंट रहे, कैनाल के अंदर जितना मटेरियल डिपॉजिट हो रहा है उतना ही वहां से हटे। तो ये सारी बातें कैनेडी ने, लेसी ने कही, तो ये रिजाइम कंडीशन उन्होंने बोली। फिर लेसी ने बोला कि वो तो है ट्रू, ऐसा हमेशा पॉसिबल है नहीं कि सारी कंडीशन सेटिस्फाई हो। लेसी ने फर्दर एक और कंडीशन बताई, और वो कंडीशन क्या बताई, इनिशियल रिजाइम की। इनिशियल रिजाइम के अंदर लेसी ने कहा कि जब आपने जैसे ही कैनाल को सर्विस में लाया तब क्या होगा, कुछ पार्टिकल सेटल होंगे, उनके सेटल होने के कारण सिर्फ और सिर्फ जो बेड स्लोप था, सिर्फ और सिर्फ जो बेड का स्लोप था, बेड स्लोप को आप कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट कर लीजिए यहां पर, ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये पोर्शन, सिर्फ बेड के अंदर चेंजेस आए, साइड्स के अंदर कोई चेंजेस नहीं आए, बेड का स्लोप सिर्फ चेंज हुआ और चेंज होके कुछ ऐसा हो गया कि अब उसके अंदर सिल्टिंग और स्काउरिंग नहीं होगी। कैनाल का जो हेड था, जहां से कैनाल रिलीज की गई, जहां से पानी कैनाल के अंदर आ रहा था, वहां पे पार्टिकल सेटल होते गए, स्लोप एडजस्ट हुआ इस प्रकार से कि अब कोई सिल्टिंग स्काउरिंग नहीं होगी। तो इसे लेसी ने कहा कि ये इनिशियल रिजाइम कंडीशन है। तो इनिशियल रिजाइम कंडीशन के अंदर जो आपको एक लाइन याद रखनी है, अगर शॉर्ट नोट्स में लिखेंगे तो ऐसा तो है नहीं पूरा का पूरा पैराग्राफ लिख देंगे, तो शॉर्ट नोट्स में क्या लिखेंगे, लेसीज थ्योरी। फिर लेसी ने क्या कहा, तीन रिजाइम कंडीशन, बस इतना लिखेंगे यहाँ पर, ट्रू, इनिशियल, फाइनल। ट्रू के अंदर, ट्रू के आगे ऐसे एरो लगा के डिस्चार्ज, फ्लो, सिल्ट चार्ज, या फिर ऐसे लिख लेंगे सिल्ट का अमाउंट एंड ग्रेड, फिर इनकोहेरेंट एलुवियम, ये सारी बातें आप लिख के ऐसे कर देंगे कि ये चेंज नहीं होती।
फिर उसके बाद हम बोल देंगे सेकंड इनिशियल रिजाइम कंडीशन, फिर इतनी सी लाइन लिखेंगे यहाँ पर कि सिर्फ और सिर्फ बेड स्लोप चेंज होता है, ओनली बेड स्लोप चेंजेस, और इसे हम बोल देते हैं वो इनिशियल रिजाइम कंडीशन के अंदर आ गया। तब कोई सिल्टिंग स्काउरिंग नहीं होती, सिर्फ बेड स्लोप चेंज होने के बाद। फिर if channel is excavated with smaller width and flatter bed slope, then the flow takes place in the channel. Bed slope of the channel is increased due to deposition of silt on the bed to develop increased flow velocity, and hence given discharge is allowed to flow through the channel of smaller width, and sides of such channel are subjected to lateral restraint and could have scoured if the bank soil would have been in true alluvium. कहने का मतलब सिर्फ वही है कि बेड स्लोप चेंज हो रहा है यहाँ पर, और फिर उसके बाद वो इनिशियल रिजाइम कंडीशन में आ जाती हैं, उसकी साइड जो हैं वो चेंज नहीं होती हैं। चले आगे, नेक्स्ट, सिल्टिंग और स्काउरिंग क्या होती है? सिल्टिंग और स्काउरिंग वो होती है जब हम दो दिन तक लगातार क्लास देखते नहीं है, पूरा टॉपिक ही उसी के ऊपर चल रहा है। नेक्स्ट, फाइनल रिजाइम कंडीशन के अंदर क्या होता है? अब पानी फ्लो कर रहा है, कर रहा है, कर रहा है, तो उसके बाद क्या होगा, उसका बेड स्लोप चेंज हो जाएगा, डेप्थ ऑफ फ्लो चेंज हो जाएगी, और उसकी विड्थ जो है वो भी इस तरीके से एडजस्ट हो जाएगी कि अब एक ऐसा सेक्शन बन गया जिसके अंदर अब कोई सिल्टिंग स्काउरिंग जो है वो नहीं होगी। तो स्लोप, डेप्थ ऑफ फ्लो और width are adjusted in order to obtain a stable channel section. This condition is known as final regime condition. Such a channel in which all the variables are equally free to vary. Variable का मतलब क्या है कि आपका जो चैनल है उसके अंदर क्या क्या वेरिएबल है। एक आपके पास ये विड्थ है, एक कितना पानी इसके अंदर भर के चल रहा है, डेप्थ ऑफ फ्लो हो गया, एक इसका क्या हो गया, बेड का जो स्लोप है ये हो गया कि इसका बेड जो है उसका स्लोप कितना आपको मिल रहा है यहाँ पर। तो slope, depth of flow, width are adjusted, ये एडजस्ट हो जाते हैं इस प्रकार से कि एक नया आपको चैनल जो है उसका क्रॉस सेक्शन मिल जाएगा। और अब हम इसे बोल देते हैं कि ये क्या हो गया, ये अपने फाइनल रिजाइम कंडीशन में आ गया। समझ में आया? तीन कंडीशन। ट्रू के अंदर तो सारी आइडियल बातें हैं, डिस्चार्ज कांस्टेंट, फ्लो कांस्टेंट, वहां पर सिल्ट चार्ज का जो सिल्ट का अमाउंट जो है, कंसंट्रेशन जो है, टाइप है, उसका साइज जो है, सब कांस्टेंट। जितने पार्टिकल सेटल हो रहे हैं उतने वहां से हट रहे हैं, इनकोहेरेंट एलुवियम में है वो। तो ये सारी बातें बोली गई किसके बारे में, ये सारी बातें बोली गई, लेसी ने कहा ट्रू रिजाइम कंडीशन। फिर इनिशियल रिजाइम कंडीशन में क्या कहा कि जैसे ही कैनाल सर्विस में आई, शुरू हुई जैसे ही, तो उसका बेड जो है अपर रीचेज में जहां से पानी छोड़ा गया था कैनाल के अंदर, कैनाल के जो हेड वर्क्स थे वहां से पानी छोड़ा गया। कैनाल जहां से शुरू होती है उसे हम क्या बोल देते हैं, हेड बोल देते हैं। जैसे यहां से रिवर जा रही थी तो यहां से कैनाल जो आई तो ये हम बोल देते हैं कि ये कैनाल का हेड हो गया, और जहां पे कैनाल जाके टर्मिनेट हो रही है, खत्म हो रही है, टेल बोल देते हैं उसे हम, कि जहां जाके बिल्कुल उसका सेक्शन जो है छोटा सा रह गया, बहुत कम डिस्चार्ज वहां तक पहुंचा, यानी कि बिल्कुल एंड आ गया वहां पर, उसको टेल बोल देते हैं। तो कैनाल के हेड के रीजन के अंदर आप देखेंगे तो यहाँ पर कुछ सिल्टिंग वगैरह, सिल्टिंग हो जाएगी, जिसके कारण उसका बेड विड्थ जो है चेंज होगा, और अब उसके अंदर no silting scouring condition develop होगी, तो इसे इनिशियल रिजाइम कंडीशन। फिर बाद में क्या होगा, उसका स्लोप, बेड का स्लोप, उसका जो विड्थ है बेड का वो चेंज हो जाएगा, डेप्थ ऑफ फ्लो चेंज हो जाएगी, ये सारे वेरिएबल्स चेंज होंगे, जिसके कारण अब एक नया रिजाइम कंडीशन डेवलप हो जाएगा, फाइनल रिजाइम, जब नो सिल्टिंग स्काउरिंग होगी। तो ये लेसी ने रिजाइम कंडीशंस डिफाइन की थी। चलो, सो अब बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत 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 इंपॉर्टेंट, इसमें आप दो तीन स्टार तो लगा ही लो, क्योंकि इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। जो ये याद नहीं करेगा फॉर्मूले, एक नंबर उनका कट जाएगा। सिल्ट फैक्टर सबसे पहले हम पता करते हैं, एफ किसके बराबर होता है, 1.76 रूट ऑफ डी, उसका साइज, और किसके अंदर पुट करते हैं, एमएम के अंदर पुट करते हैं इस फॉर्मूले में हम, तो 1.76 रूट ऑफ डी से हम पता करते हैं। उसके बाद आप पता करेंगे mean flow velocity, Q F square, F की वैल्यू आप यहां पर सिल्ट फैक्टर ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके होंगे, Q F square upon 140 raise to the power 1/6, यहां पे ये पुट करेंगे आप। हाइड्रोलिक रेडियस पुट, पुट करेंगे 2.5, इस फॉर्मूले को आप ऐसा भी लिख सकते हैं 2.5 v square upon F, जो वेलोसिटी कैलकुलेट कर चुके इसमें पुट कर दीजिए 5/2 v square by F, या फिर 2.5 v square by F। Determine area of cross section, अब कितना एरिया चाहिए आपको यहां पर ये पता कर लीजिए, चाहे इस स्टेप को ऊपर लिख लीजिए आप, वेलोसिटी है आपके पास, डिस्चार्ज है आपके पास, तो एरिया कितना चाहिए होगा ये भी आप पता कर सकते हैं। फिर स्लोप वही हाफ हॉरिजॉन्टल वन वर्टिकल, इस तरीके से आप इसको लिख सकते हैं। वेटेड पेरीमीटर जो हम पता करते हैं ऑब्जेक्टिव में, ये सारे के सारे पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, एज इट इज ऑब्जेक्टिव में ये आपसे पूछते हैं, चाहे फॉर्मूले भी पूछ लेते हैं। 4.75 रूट क्यू और क्यू को पुट करेंगे क्यू मैक में, मीटर क्यूब पर सेकंड में पुट करेंगे। Bed slope 1/3340, F raise to the power 5/3, Q raise to the power 1/6। बहुत ही प्यारे प्यारे सिंपल से आपके पास चार फॉर्मूले हैं, एक दो तीन चार और ये पांच हो गया, पांच फॉर्मूले हैं आपके पास। ये स्टेप फोर होना चाहिए, ये फाइव, इसे सिक्स लिख लें।
क्लियर? अब उसके बाद मेनली आपको इतने ही स्टेप करने हैं, पाँच स्टेप ही करने हैं। अगर आप ईएससी में जाएँगे, gate में अगर मान लीजिए कोई क्वेश्चन आ गया, तब हो सकता है यहाँ पर कि स्काउरिंग की जो डेप्थ है वो भी आपसे कैलकुलेट करने को बोले, या फिर ऑब्जेक्टिव में सिर्फ फॉर्मूला देख ले, पहचानने के लिए आपसे फॉर्मूला पूछ ले आपसे कि स्काउरिंग डेप्थ जो है वो कितनी होगी। अगर वाइडर चैनल है आपके पास, for wider river channels where wetted perimeter P is approximately equal to regime width B, wider channel मतलब बहुत ज्यादा विड्थ है। अब एक ऐसा चैनल है, ऐसे मान लीजिए ऐसे चैनल, अब इसका वेटेड पेरीमीटर पता करने जाएँगे तो आपको पता है कि ये वाली साइड जो है ये बी है और ये बहुत छोटे हैं, ये वाली साइड जो हैं, ये, ये कह लीजिए जो इंक्लाइंड वाली या जो आपकी स्लोपिंग साइड्स हैं ये बहुत छोटी हैं, तो आप वेटेड पेरीमीटर क्या कहेंगे, B plus this side plus this side, लेकिन ये बहुत छोटे हैं एज कंपेयर टू इस इट्स बेड विड्थ। तो ऐसे केस में हम कहते हैं कि जो वेटेड पेरीमीटर पी है ये किसके बराबर हो जाएगा, बी के बराबर ही हो जाएगा। तो स्काउरिंग डेप्थ उस केस में रिप्रेजेंट की जाती है 0.473 Q by F raise to the power one by three. For any other value of river width, normal case में आप क्या यूज कर सकते हैं, 1.35 Q square by F raise to the power one by three, और यहां पर Q है discharge per unit width, capital Q by B. अगर स्काउरिंग की डेप्थ पूछी जाए कितना स्काउरिंग डेप्थ है, तो आप इस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे वाइडर चैनल के लिए ऐसा, अगर आपके पास नॉर्मल केस में रिप्रेजेंट करना है तो कुछ इस प्रकार से। शुरू करिए जल्दी से।
सिल्टिंग का मतलब होता है दोस्त जो पार्टिकल सेटल होते हैं, स्काउरिंग का मतलब होता है कि जो वहां से हट जाते हैं, उसकी इरोजन हो जाता है।
चलिए करें शुरू। क्यू की अगर हम बात करें तो क्यू आपको कितना गिवन है, डिस्चार्ज आपको 50 क्यूमेक का गिवन है, 50 मीटर क्यूब पर सेकंड का डिस्चार्ज आपको गिवन है, तो इसे पुट कर दीजिए। तो 50 मल्टीप्लाइड बाय, अगर हम बात करेंगे आपको सिल्ट फैक्टर कितना दे रखा है, 1.1 दे रखा है, तो कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं पड़ी हमें। 1.1 का square divide by 140 raise to the power 1/6, कितना आंसर आएगा यहां से, 0.8694, 0.8694, 0.8694 मीटर पर सेकेंड। जब आपके पास वेलोसिटी आ गई तो ये हमारा था स्टेप 1। स्टेप 2 के अंदर एरिया कितना चाहिए ये पता कर लेते हैं, बाद में हाइड्रोलिक रेडियस देख लेंगे। स्टेप 2 के अंदर अगर हम बात करें एरिया की, तो एरिया डिस्चार्ज अपॉन जो हमने वेलोसिटी कैलकुलेट की, डिस्चार्ज आपके पास है 50 अपॉन 0.8694, तो यहां से एरिया कितना चाहिए ये पता कर लीजिए। एरिया कितना चाहिए हमें, 57.53।
57.53 एरिया आ गया हमारे पास। क्लियर? चलो पेरीमीटर की बात करते हैं। वेटेड पेरीमीटर लेसी थ्योरी के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो वेटेड पेरीमीटर आपके पास 4.75 रूट क्यू, तो 4.75 रूट ऑफ डिस्चार्ज कितना दे रखा है आपको, 50 दे रखा है। तो वेटेड पेरीमीटर बता दीजिए, एरिया आ गया, वेटेड पेरीमीटर आ गया, लेकिन यहाँ पे हाइड्रोलिक रेडियस उस फॉर्मूले से हम यूज नहीं करेंगे, five by two V square upon F से पता करेंगे। 33.58, 33.58 मीटर। हाइड्रोलिक रेडियस भी लिख लेते हैं, five by two V square by F या फिर two point five V square by F, तो 2.5 ऑफ वी स्क्वायर कितना हमने पता किया, 0.8694, 0.8694 का स्क्वायर अपॉन 1.1, ये भी पता करके बता दीजिए। अब हमारे पास जो दो बातें हमने ऑलरेडी पता कर ली, एक वेटेड पेरीमीटर और दूसरा एरिया, इन्हें हम फिर से लिखेंगे। क्यों लिखेंगे? ताकि हम दो वेरिएबल्स हमारे पास जो होते हैं, एक तो बेड की विड्थ और एक, एक तो हमारे पास क्या है, ये बेड की विड्थ बी और डेप्थ ऑफ फ्लो वाई, ये हम पता कर पाए। और अगर हमने स्लोप एज्यूम कर रखा है हाफ हॉरिजॉन्टल, यहां पे हम लिख लेते हैं कि side slope, let side slope be half horizontal is to one vertical. तो ऐसे केस में आपके पास एरिया हमें पता है कि किसके बराबर होता है, B Y plus Y square by two के बराबर होता है। तो यहां से इक्वेशन लिखेंगे हम 57.53 इक्वल्स टू बी की वैल्यू नहीं पता, वाई की वैल्यू नहीं पता, Y square by two. We will say this is as equation 1। Perimeter की अगर हम बात करें तो पेरीमीटर इससे हम लिखते हैं b plus y root five के बराबर, और पेरीमीटर की वैल्यू हमें गिवन है, कैलकुलेट की हमने यहां से 33.58, 33.58 equals to b plus y root five. इसे इक्वेशन 2 कह लीजिए, या फिर आप यहां से y की वैल्यू पुट कर दीजिए इस इक्वेशन में।
आर आ रहा है one point seven one six, seven one seven, one point seven one seven metre. यहां से solve one and two and find कि आपके पास y की वैल्यू क्या है, b की वैल्यू क्या है। सॉल्विंग वन एंड टू। फर्स्ट से चाहे तो आप b की वैल्यू पुट कर लीजिए, आप चाहे तो इससे इसमें पुट कर दीजिए b की वैल्यू, y की वैल्यू, जो आपको सूटेबल लगे। Y की वैल्यू आ रही है वन पॉइंट एट नाइन एट और b की वैल्यू सेवनटीन पॉइंट फोर फोर। एक बार एक दो दोस्त का और चेक कर लेते हैं। Y one point eight nine eight, B की वैल्यू twenty nine point three six. Y की दो वैल्यूज आ रही होंगी। Y की क्या क्या वैल्यूज आएंगी आपके पास? देखिए y की बहुत सारी वैल्यूज आएंगी, y की दो, बहुत सारी नहीं, दो वैल्यूज आएंगी, एक बहुत ज्यादा आएगी, एक कम आएगी। तो जो रीजनेबल है वो कम वाली है। हम ऐसा नहीं कर सकते ना कि डेप्थ बहुत ज्यादा कर दो और विड्थ बहुत कम कर लो, अल्टीमेटली दोनों रिलेटेड है ना। अगर y की वैल्यू पता करेंगे आप तो y की वैल्यू पुट करनी होगी आपको इसमें, तो b की वैल्यू आएगी। तो आपके पास वो y की दो वैल्यूज के करस्पॉन्डिंग एक y की वैल्यू आप बता दीजिए कितनी कितनी आ रही है y। तो एक y की वैल्यू के अकॉर्डिंग आपका चैनल ऐसा बन रहा है, दूसरे y की वैल्यू के अकॉर्डिंग आपका चैनल ऐसा बनेगा कि y की वैल्यू एक में बहुत ज्यादा पुट कर देंगे तो b की वैल्यू कम आ जाएगी अपने आप ही आपके पास, और अगर y की वैल्यू कम पुट कर देंगे तो b की वैल्यू ज्यादा आ जाएगी। तो हम कौन से वाले चैनल प्रेफर करेंगे? ये वाला। तो y की जो कम वाली वैल्यू है वो यूज कर लेंगे दोनों में से। Y equals to one point eight nine six, seventeen point four four, ये दो y की वैल्यू बता रहे हैं ना आप। तो y की वैल्यू एक तो आपके पास आई सेवनटीन पॉइंट फोर फोर और एक y की वैल्यू आपके पास आई वन पॉइंट एट नाइन एट। तो बेटर कौन सी है? ये वाली पुट करेंगे हम, बहुत ज्यादा डेप्थ वाली नहीं कंसीडर करेंगे, दिस विल बी कंसीडर्ड।
तो यहां से हमारे पास y की वैल्यू आ जाती है y equals to 1.898 metre, b की वैल्यू 29 पॉइंट समथिंग आपने बताई, b की वैल्यू कितनी बताई थी आपने, 29.34। कैसे हो रहा है? ऐसे हो रहा है दोस्त, दो इक्वेशन है आपके पास, इक्वेशन वन इक्वेशन टू, दो इक्वेशन दो अननोन, दोनों को सॉल्व करना है। Y और b की वैल्यू इनमें से पुट करिए ना, आप यहाँ से आप इक्वेशन इसमें से लिख लो, b की वैल्यू आ जाएगी 33.58 माइनस वाई रूट फाइव, और इसको इसमें पुट करा दो और फिर सॉल्व कर लो। आप चाहें अगर वैसे नहीं ना करना है तो आप चाहें तो ऐसे कर लीजिए, यहाँ से इसमें से इसमें पुट कर लो, इक्वेशन बनेगी आपके पास। चलो 29.34 डन। अब आपके पास क्या बच गया, एक स्लोप और कैलकुलेट करना है आपको। स्लोप की अगर हम बात करेंगे तो f की पावर फाइव बाई थ्री, q की पावर वन बाई सिक्स, f की वैल्यू 1.1, q आपको गिवन है 50 क्यूमेक। पुट कर दीजिए, आंसर बता दीजिए। One upon five four seven zero, one upon five four seven zero.
चलें next, calculate the bed width for an irrigation channel to carry a discharge of 5 cumec. ये ऑलरेडी हो चुका था हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन है, स्टेप्स रिपीट करने हैं, होमवर्क देना है तो होमवर्क बता दीजिए, और अगर करना है तो कर लीजिए जल्दी से होमवर्क। नेक्स्ट, ये ऑलरेडी हम कर चुके हैं, ये वाला भी होमवर्क था ना, होमवर्क था ये। चलिए इसको भी डिस्कस कर लेते हैं जल्दी से। Design a line canal to carry discharge of 100 cumec on a slope of 1 in 2500. The maximum permissible velocity is 2 meter per second. N की वैल्यू पुट करनी है आपको कितनी, 0.013 मैनिंग्स फॉर्मूला के अंदर। एंड साइड स्लोप आपको दे रखा है 1.25 हॉरिजॉन्टल इज टू 1 वर्टिकल। 1.25 अगर हॉरिजॉन्टल चलेंगे आप तो आपको चलना है 1 वर्टिकल। आपको डिजाइन करना है, डिजाइन के लिए आपको मतलब यहां पर क्या बताना है, बी की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए बतानी है, लेकिन यहां पर पूरी की पूरी कहानी किसमें आ गई है, इन डायमेंशंस के अंदर आ गई है। कैसे डायमेंशंस के अंदर, अगर आप ये कहते हैं कि ये डेप्थ ऑफ फ्लो आपकी वाई है, अगर आप ये कहते हैं डेप्थ ऑफ फ्लो ये वाई है, तो इसका 1.25 हो जाएगा हॉरिजॉन्टल वाली, तो ये आपके पास कितना हो जाएगा, ये हो जाएगी 1.25 वाई हो जाएगी। अगर ये विड्थ आपके पास बी है, ये साइड डेप्थ अगर वाई है तो ये 1.25 वाई हो जाएगा। अब एरिया की टर्म यहां से अगर आप लिखेंगे तो एरिया आ जाएगा आपके पास बी वाई प्लस दो ट्रायंगल आपके पास, एक का एरिया कितना, half into Y into 1.25 Y.
यहां से इसे थोड़ा सिंप्लीफाई कर सकते हैं, बी वाई प्लस ट्वाइस से ट्वाइस कट जाएगा तो आपके पास आ जाएगा 1.25 वाई स्क्वायर। एक इक्वेशन लिख लेते हैं अभी इसको। वेटेड पेरीमीटर की अगर हम बात करेंगे तो वो B plus twice of this inclined side हो जाएगा, और ये इंक्लाइंड साइड कितनी है, y square plus 1.25 Y square. बताइए ये आ जाएगा। इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लीजिए आप, और इसको सिंप्लीफाई करने पर twice of root of y square plus 1.25 y और पूरे का स्क्वायर, इसे हम लिख सकते हैं b प्लस ट्वाइस आपके पास ऑलरेडी है यहां पर, तो 3.2, 3.2 y, इसे सिंप्लीफाई करके ये आ जाएगा आपके पास। क्लियर? 1.25, हाँ पूरे का स्क्वायर कर दिया दोस्त ऑलरेडी, हो जाएगा। अब दो इक्वेशन आपके पास ये हैं, आपके पास पेरीमीटर की वैल्यू नहीं है, एरिया की वैल्यू नहीं है, बी की वैल्यू और वाई की वैल्यू यही तो बतानी है। डिजाइन का मतलब क्या है, बेड विड्थ और आपको डेप्थ ऑफ फ्लो यही तो बताना है, वो हमारे पास है नहीं। अब कैसे कर सकते हैं इसको हम? एक तरीका हमारे पास यह है कि आपको वेलोसिटी दे रखी है, डिस्चार्ज दे रखा है, और बचपन से हम ये बात जानते हैं क्या जानते हैं बचपन से हम कि Q इक्वल्स टू V A होता है, तो एरिया आपके पास कितना आ जाएगा, area is equal to Q, discharge की वैल्यू आपके पास 100 अपॉन वेलोसिटी 2, तो एरिया तो 50 मीटर स्क्वायर यहां से पता किया जा सकता है कि एरिया 50 मीटर स्क्वायर है। अब पेरीमीटर नहीं पता, पेरीमीटर नहीं पता तो पेरीमीटर कैसे पता कर सकते हैं कि जब हमारे पास मैनिंग्स फॉर्मूला है V equals to one by N R raise to the power two by three S raise to the power one by two, इसमें यूज कर लेते हैं। अब इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हमें V की वैल्यू पता है, N आपको दे रखा है, R पता कर लेते हैं, S आपको दे रखा है, तो यहां से आप ये लिख सकते हैं कि R raise to the power two by three is equal to V into N upon S का रूट। V की वैल्यू 2 दे रखी है, N 0.013 अपॉन स्लोप आपको दे रखा है, यहां पर कौन सा स्लोप यूज करते हैं, बेड का स्लोप यूज करते हैं इस फॉर्मूले के अंदर, one by twenty five hundred, one by twenty five hundred या तो वन बाई फाइव हंड्रेड लिख लीजिए डायरेक्ट, या फिर वन बाई ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का रूट लिख लीजिए। यहां से आपके पास r raise to the power two by three आएगा। अगर आपको पता करना है कि r की वैल्यू क्या है तो आप क्या कर लीजिए, दोनों तरफ पावर थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो यहां थ्री बाई टू से करेंगे तो वन हो जाएगा, और इसकी पूरे की पावर आप लिख लीजिए डिस्चार्ज से वाई। देखो वो जो कैनेडी का डेप्थ और जो बेड विड्थ और डेप्थ का रेशियो है ना, जो टेबल हम शुरू में करते हैं ना, कैनेडी का जो पहला मेथड था ट्रायल डेप्थ अज्यूम करते हैं, तो वो आपका डेप्थ टू विड्थ रेशियो जो है उसके अकॉर्डिंग ही वो वैल्यूज वहां पे दे रखी होती हैं। तो वो तो ट्रायल है हमारा, हम यहां से कैलकुलेट ही कर सकते हैं। जब आर की वैल्यू आ जाएगी, ए आ जाएगा हमारे पास, ए से पेरीमीटर निकाल सकते हैं, दो इक्वेशन दो अननोन होंगे हमारे पास, वहां से फिर कैलकुलेट करेंगे ना, आपसे थोड़ी मेहनत करवाएंगे। 1.482 वन बाई फिफ्टी लिखेंगे इसको हम, वन बाई ट्वेंटी फाइव हंड्रेड आपके पास क्या हो जाएगा, वन बाई फिफ्टी होगा। ये करेक्ट करिए। P या A बता दो एक बार फाइंड करके कैसे होगा। हाँ वही कर रहे हैं दोस्त, एरिया तो हमने Q इक्वल्स टू V A से A कैलकुलेट कर लिया और P की वैल्यू जो है अभी करेंगे इससे, तो आपके पास ये आ जाएगा 50 उधर चला जाएगा तो 100, 100 मल्टीप्लाइड बाय 0.013 यानी कि 1.3, 1.3 की पावर थ्री बाई टू, 1.3 की पावर आप कर दीजिए 1.5, तो 1.3 की पावर कितनी आ जाएगी 1.48, ऐसा ही कुछ आ रहा है आपके पास 1.48। हाइड्रोलिक रेडियस आ गई 1.482। जब हाइड्रोलिक रेडियस आपके पास 1.482 मीटर आ गई तो यहां से आप ये कह सकते हैं कि R equals to area of flow upon wetted perimeter, तो P इक्वल्स टू आ जाएगा आपके पास, इस P को इधर ले जाओ तो एरिया ऑफ फ्लो है 50 और 1.482, 33.73, 33.73 आ गया। ठीक है, अब आगे की कहानी आप जानते ही हैं क्या करना है। B Y plus 1.25 Y square, area की वैल्यू आपके पास आई है B Y plus 1.25 Y square, P की वैल्यू आपके पास आई है B प्लस 3.2 वाई। एक इक्वेशन ये दूसरी है, इन्हीं के अंदर हम वैल्यूज को पुट कर लेते हैं कि 50 equals to B Y plus 1.25 Y square, और इसमें पहले पैरीमीटर वाली इक्वेशन thirty three point thirty three point seven three, thirty three point seven three minus three point two Y equals to B, इसे कह लीजिए इक्वेशन 1 2 और इसे 3।
Put value of B from equation 3 in 1. B की वैल्यू यहां से उठा के इसमें पुट कर दो। एरिया की वैल्यू हमें पता है कि वो कितनी है, 50 metre square equals to B की वैल्यू 33.73 माइनस 3.2 वाई, एक वाई आपके पास ऑलरेडी है। यहां से सॉल्व करके y की वैल्यू बता दीजिए कितनी आएगी, 1.634, y equals to 1.634 meter. Put value of y in equation 3, 33.73 minus 3.2 y, 28.5, 28.5. Next question, trial depth लेके करते अगर हम, तो फिर आप वेलोसिटी कैलकुलेट करते अगर, तो फिर 2 के बराबर आपको लेके आनी पड़ती।
देखो एक तरीका तो हमने ये कर ही दिया कि हमें ऑलरेडी डिस्चार्ज गिवन था, वेलोसिटी गिवन थी, तो वहां से मैनिंग्स फॉर्मूले का उसने अगर बात की तो वो चाहता है कि इनका यूज करें आप क्वेश्चन के अंदर, उनका यूज करके तो आपके पास हाइड्रोलिक रेडियस आता, हाइड्रोलिक रेडियस यूज करके एरिया ऑलरेडी था तो पेरीमीटर आता, इन दो इक्वेशन से आपके पास आंसर आ जाता। तो एग्जामिनर जो चाहता था वो आपको इस तरीके से करवाना चाहता था। अगर आप चाहते कि जी हमारी जो वेलोसिटी है, मैक्सिमम परमिसिबल वेलोसिटी वो 2 मीटर पर सेकंड है, उसके अकॉर्डिंग करते तो या तो फिर इतनी मेहनत करने की क्या ज़रूरत है, फिर आप सिंपल ऐसे पुट करो क्रिटिकल वेलोसिटी वाला फॉर्मूला, उस क्रिटिकल वेलोसिटी के बराबर पुट कर दो इस परमिसिबल वाली को, फिर वहां से आप कैलकुलेट कर लो। लेकिन आपको एम नॉट नहीं दे रखा, आपको सॉइल का टाइप नहीं दे रखा है कि क्या टाइप है, 1.1 अज्यूम करना है या लेस देन 1 करना है, क्या अज्यूम करना है आपको। तो फिर वो थोड़ा सा ऐसे हो जाता, ठीक है कर देते हम डिजाइन करने को, लेकिन ये ज़्यादा बेटर है। वेटेड पेरीमीटर जो हमने सॉल्व किया है दोस्त, यहाँ पर कैनेडी की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर, तो उस तरीके से कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये होमवर्क है, ट्राई करिएगा, होता है तो अच्छी बात है, नहीं तो इसको स्पेशल क्लास में शाम को करेंगे। कैनेडी के DRAWBACKS के बारे में बात करते हैं तो कैनेडी ने क्या कहा, कैनेडी ने शुरू शुरू में क्या कहा था, कैनेडी ने शुरू में यह कहा था कि जब कैनाल के अंदर पानी छोड़ा गया, एक तो ट्रू रिजाइम बता दिया कि जब flow constant, discharge constant, bed width constant, जो जो आपके सारे जितने भी पैरामीटर्स है सब कांस्टेंट रह रहे हैं, सिल्ट का टाइप, ग्रेड, ये सब कांस्टेंट, तो ट्रू रिजाइम कंडीशन। फिर इनिशियल रिजाइम कंडीशन में क्या कहा था लेसी ने, लेसी ने कहा था कि सिर्फ बेड विड्थ चेंज, बेड का जो स्लोप है वो चेंज होता है और उसके बाद वो आपका जो फ्लो है वो रिजाइम कंडीशन आ जाती है, इनिशियल रिजाइम उसे बोला। फाइनल के अंदर बाकी सारे पैरामीटर्स जो हैं, डेप्थ है, वो सारे वो पैरामीटर्स भी वहां पर चेंज हो जाते हैं। तो लेसी ने उसके बाद क्या बोला कि वो जो चैनल है वो इलिप्टिकल हो जाता है, फाइनल रिजाइम आने के बाद क्या हो जाता है, इलिप्टिकल हो जाता है। लेकिन लेसी की जो भी हम कैलकुलेशन कर रहे हैं, लेसी की कैलकुलेशंस के अंदर हमने तो क्या क्या किया, ट्रेपेजॉइडल मान के चल रहे हैं, तो कैलकुलेशंस के अंदर तो लेसी ने यूज कर लिया क्या, ट्रेपेजॉइडल, लेकिन बताया क्या, elliptical. Lacey said that a regime channel has semi elliptical shape but same is not supported by his equation. Regime relations do not account for amount of sediment transported by flowing water. कि वो आपको ये नहीं बताते हैं कितना सेडिमेंट्स आ गया, अमाउंट कितना है टोटल। टाइप के बारे में बात कर रहे हैं, कंसंट्रेशन के बारे में उसने कंसीडर कर लिया, उसको सिल्ट फैक्टर के बारे में उसने बता दिया हमें, लेकिन कितना आ रहा है इसके बारे में नहीं बताया। Characteristic of regime channel are not precisely defined, और ज्यादा बेहतर जो है वो बताया जा सकता था इनकी प्रॉपर्टीज को, कैरेक्टरिस्टिक को, लेकिन इतना बेटर जो है वो नहीं बताया।
Lacey's regime condition is obtained if silt grade जो है वो वेरिएबल हो, डिस्चार्ज हो वो वेरिएबल हो, सिल्ट चार्ज जो है वो वेरिएबल हो, channel flows in unlimited incoherent alluvium of same character as that of transported material. Same question आया था, एज इट इज आया था। According to Lacey in regime condition silt is kept in suspension by vertical eddies. Entire cross section है वो भी कंट्रीब्यूट कर रहा है। चलिए आज के लिए इतना ही, क्योंकि नेक्स्ट सेशन के अंदर अभी जो नेक्स्ट सेशन के अंदर हमारा शुरू करेंगे हम रिवर ट्रेनिंग को, रिवर ट्रेनिंग समझेंगे, फिर उसके बाद डाइवर्जन हेडवर्क, फिर कैनाल में पानी कैसे आया, कैनाल से फील्ड में कैसे गया, टाइप्स ऑफ इरिगेशन क्या है, फिर वहां तक पहुंचेंगे। तो कल हम शुरू करेंगे रिवर ट्रेनिंग वाला जो पार्ट है वो शुरू करेंगे। इससे रिलेटेड और बहुत सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस है जो हम आज शाम को स्पेशल क्लास के अंदर हम करने वाले हैं, तो उसके अंदर आप इसे जरूर लाइव अटेंड करिएगा। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस करेंगे वहां पे। डिजाइन वाला पोर्शन जो है हमारा कवर हो चुका है। अब कहां तक पढ़ चुके हैं हम? हम पढ़ चुके हैं कि जो आपका प्लांट है उस प्लांट को पानी जो है रूट जोन के अंदर कैसे वो पानी ले रहा था, उसकी क्या रिक्वायरमेंट्स थी। फिर हमने जाना था कि ये आपका फील्ड है, तो फील्ड में अगर पानी आ रहा है तो फील्ड के ऊपर कितना पानी आए कि यहाँ तक रूट जोन तक इतना पहुंच जाए, उसमें से वो कंजम्पटिवली यूज कर रहा है। फील्ड तक आने के लिए हमने कहा था कि कन्वेयंस में जो लॉसेज हो जाएंगे, फिर कैनाल से कितना छोड़ा जाए, ड्यूटी, डेल्टा, क्रॉप पीरियड, इन सब के बारे में हमने बात कर ली थी। अब हम बात करेंगे कि जहां से आपकी रिवर्स आ रही हैं वहां से पानी कैसे आएगा कैनाल तक। और कैनाल के बारे में भी आज हम बात कर चुके हैं, डिजाइन के बारे में बात कर चुके हैं, तो कैनाल के अंदर कितना डिस्चार्ज आएगा, कैसे आएगा, कैसे उसका सेक्शन डिजाइन करना है, ये सारी बातें हम ऑलरेडी कर चुके हैं। तो अब रिवर ट्रेनिंग से हम शुरू करेंगे यहाँ से आते हुए, ठीक है। अगर, अगर आपने अभी तक इस सेशन को लाइक नहीं किया है तो आप लाइक कर दीजिए, और सेशन लाइव स्ट्रीम खत्म होने के बाद आप कमेंट करके भी बता सकते हैं आपको ये सेशंस कैसे लगते हैं, और साथ ही साथ में आपके जो भी वैल्यूएबल फीडबैक्स हैं वो भी आप बता सकते हैं। Thank you so much for being with me. मेरा नाम है Sandeep Jyani और मिलते हैं दोस्तों हमारे अगले सेशन के अंदर। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।